नमस्कार दोस्तों, दूर्वा नामक हिंदी पाठ्य पुस्तक से जो कि class 8th का जो सत्रहवां पाठ है, वह सुबह कभी तो आएगी। तो आइए चलते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, वहीं अपने मित्रों को शेयर करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। चलते हैं कि वह सुबह कभी तो आएगी। मैं बहुत छोटी थी, वह कहते हैं कि मैं बहुत छोटी थी जब गैस रिसी थी, अर्थात जब गैस का रिसाव हुआ था तो एक छोटी सी बच्ची के रूप में लेखिका कहती है कि मैं जब छोटी सी थी जब गैस का रिसाव हुआ था, और मेरी अम्मी बताती है कि वह मुझे जकड़ कर जहांगीराबाद भागी थी और मेरी याददाश्त में मैंने अपना पहला कदम बीमारी में ही बढ़ाया था और अब भी मैं उससे बच नहीं पाई हूँ। बीच में कुछ समय तक कुछ राहत थी, आराम था, पर पर अब फिर सब कुछ वापस आ गया है। मेरा गला और आंखें सूज जाती हैं। मेरा चेहरा सूजन की वजह से बड़ा रहता है और गले से अंदर ही अंदर खून बहता है। मेरी सांसें सांसें जो हैं बुरी तरह से फूलने लगती हैं और मैं होश खो देती हूँ। मेरे पूरे बदन पर लाल लाल धब्बे हैं। अर्थात ये सब किसकी वजह से था कि जो गैस का जो रिसाव हुआ था उसकी वजह से अनेक लोगों को उस गैस ने प्रभावित किया। शुरू में ये धब्बे एक एक रुपये मेरे दाहिने पाँव के कारण मुझे चलने में दिक्कत होती थी, अर्थात सिक्के जितने बड़े ये धब्बे दिखते थे और ये जब छोटे छोटे हो गए तो मेरे दाहिने पाँव के कारण मुझे चलने में दिक्कत होती और मेरे पैर देखो इनमें छाले पड़े हुए हैं। कितना कुछ हुआ है, हमें हमारी ज़िंदगी गैस के कारण हमेशा के लिए बदल गई है। तो मेरे अब्बू इस दुर्घटना के कारण ख़त्म हो गए और जब हम बहुत छोटे थे तो मेरी माँ की मानसिक हालत जो थी वह बिगड़ गई। वह दरवाजे पर बैठकर अब्बू का इंतज़ार करती रहती थी। हमसे कहती कि अब्बू घर आने वाले हैं, उनके लिए चाय बना लें। वह उनके पैरों की आहट सुनती और चिल्ला कर कहती कि वे घर आ गए हैं। हम अब्बू हम उनसे कहते कि अब्बू मर चुके हैं, पर वह हमसे कहते कि ऐसी बातें नहीं करते और अगर हम फिर ऐसा कहते तो वह हमें मार देती।
अर्थात वह बहुत ज़्यादा सदमे में आ गई थी। हम उनसे कहते कि जब हम बड़े हो जाएंगे तो उनकी देखभाल करेंगे। डॉक्टर लोग हमसे कहते कि उन्हें खुश रखा करें, पर उनकी जो हालत थी देखकर रोए बिना रह पाना मुश्किल होता था। यह सब कुछ महीनों तक चलता रहा। धीरे धीरे किसी तरह अम्मी ने अपने आप को संभाला। शायद यह एहसास ने उन्हें ठीक होने में मदद की कि उन्हें ही कुछ उपाय करने होंगे ताकि हम सब ज़िंदा रह सकें। मेरे अब्बू की एक दुकान हुआ करती थी। किसी ने उन्हें समझा बुझाकर वह दुकान पाँच सौ रुपये में बिकवा दी। जब तक वह पैसा चला हमें खाने को मिला। फिर मेरी अम्मी कितनी जगहों पर गई, हर जान पहचान वाले के पास उधार मांगने गई। उन्हें दूसरों के लिए काम भी करना पड़ता और तिस पर मेरी सेहत ने मेरी अम्मी से इतना खर्च करवाया है कि मैं हमेशा से ही बीमार हूँ। मेरी एक जुड़वा बहन है जो बिल्कुल ठीक है। वहीं मेरी अम्मी चिल्ला पड़ती थी कि वह मेरे इतने बीमार रहने और इतने पैसे खर्च करवाने से तंग आ गई है, अब वह करे क्या। तो एक बार की बात है कि जब मैं बहुत बीमार थी तो किसी ने मेरी अम्मी से कहा कि मुझे एक प्राइवेट डॉक्टर के पास ले जाए। वह डॉक्टर अच्छा माना जाता है और मुझे नर्सिंग होम ले जाया गया। तब क्या हुआ कि डॉक्टर ने उन्हें बताया कि मैं मरने ही वाली हूँ और मेरे इलाज के लिए सिर्फ नर्सिंग होम के बिस्तर का खर्चा ही ढाई सौ रुपये हर दिन आएगा, इलाज का अलग आएगा खर्चा। तो मेरी माँ ने उन्हें बताया कि हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं। जब उसने कहा कि मुझे घर ले जाएं, पर वह नहीं मानी। मैं वहीं पड़ी रहती जब तक कि दोपहर को वह ना आती। मुझे नहीं मालूम कि यह वह कहाँ से पैसे लाती, पर वह मेरे इलाज के लिए पैसे जुटा ही लेती। जब मैं आयुर्वेद की दवाएं लेने लगी हूँ और उससे मुझे काफ़ी आराम है तो मेरे पाँव के छाले सूख रहे हैं, पसलियों का दर्द चला गया है, चेहरे की सूजन, सिर दर्द, बदन दर्द और गले से खून बहना बंद हो गया है। अब मुझे पहली बार ऐसा लगने लगा था कि मैं ठीक हो सकती हूँ। मैं यह जानती हूँ कि तुम्हें अभी हमें बहुत दूर जाना है। मैं इतनी खुशी खुश रहती हूँ, मैं तो अब जीना चाहती हूँ। तो वह कहती थी सलमा।
आई होप दोस्तों यह पाठ आपकी समझ में आया होगा कि वह समझती थी कि वह सुबह कभी तो आएगी, अर्थात उसके जीवन में जो कि एक व्यक्ति जो एक लड़की होती है वह सोचती है कि उसके जीवन में एक सुबह या अच्छा दिन अवश्य आएगा। तो इस पाठ को लेकर के यह कवि का जो लेखिका है सलमा, उसका यही उद्देश्य है। तो शब्दार्थों में क्या है कि जकड़ना मीन्स होता है कसकर पकड़ना, याददाश्त मीन्स होता है याद रखने की शक्ति, राहत मीन्स आराम, सूजन मीन्स किसी अंग का फूलना, वहीं बदन मीन्स शरीर, धब्बे मीन्स क्या होता है दाग, आहट मीन्स आवाज़ और सेहत मीन्स स्वास्थ्य। जहाँ पर प्रश्नों की बात है कि सलमा का पहला कदम बीमारी में ही क्यों बढ़ा था। नेक्स्ट है, सलमा अपनी माँ से क्या कहती थी जिससे उसकी अम्मा उसे मार देती थी, पिटाई देती थी। तीसरा है, सलमा ने ऐसा क्यों कहा कि मैं अब तो जीना चाहती हूँ। नेक्स्ट है, मेरे अब्बू इस दुर्घटना के कारण ख़त्म हो गए जब हम बहुत छोटे थे। तो इस वाक्य से पता चलता है कि सलमा के अब्बू किसी गैस दुर्घटना के कारण मर गए थे। दुर्घटना में कुछ लोगों को अपने शरीर के अंगों को भी गंवाना पड़ा पड़ जाता है। तुम हवा, आग और पानी से होने वाली दुर्घटनाओं की एक सूची बनाओ और तुम इस सूची के आगे यह भी लिखो कि इसमें क्या-क्या नुकसान होता है। वहीं देखभाल वाले प्रश्न की बात करते हैं तो हम उनसे कहते हैं कि जब हम बड़े हो जाएंगे तो उनकी देखभाल करेंगे। इस वाक्य को पढ़ो और बताओ कि कौन किसकी देखभाल करना चाहता चाहती है। वह बड़ा बड़ी होकर ही देखभाल करना क्यों चाहता है, क्यों चाहती है? क्या वह छोटे होने पर देखभाल नहीं कर सकती? अगर वह छोटे होने पर भी देखभाल करेगी तो क्या हो सकता है? वहीं निबंध या संस्मरण से प्रश्न है कि इस पाठ में भोपाल गैस त्रासदी का वर्णन हुआ है। इस त्रासदी को सहने वाली सलमा ने वह सुबह कभी तो आएगी शीर्षक से लिखा। अब तुम बताओ कि तुम इस इसे निबंध या संस्मरण में से क्या कह सकते हो और क्यों? अगर कोई कहानी कहे तो क्या होगा? मान लो कि अगर तुम इसे लिखते हो तो इसका क्या शीर्षक देना चाहोगे और क्यों? इन सब प्रश्नों के उत्तर आप कमेंट बॉक्स में देना है। धन्यवाद।